कि नमस्कार बहुत स्वागत है आपका कभी कभी सत्रू भी बढ़ जाते हैं कभी नौकरी में समस्या आती है संतान कहना नहीं मानती विवा में परेशानी बैबाहीक जीवन में अटेंशन कभी कोई तीसरा आपके लाइफ में आ गया अब हो वहां परेशानी कभी पडोसी भी परेसान करते कभी आपका दुकान बांद देते कभी आपकी जौब नहीं चलती हर तरह हर तरफ समस्य आए हैं इस भाग दौर बड़े जीवर में ऐसे में आज हम आपको दो महां प्रियोग बताएंगे हलां कि दो से जादा ही बताएंगे लेकिन सबसे पहले तो हम आपको बत पूट रहे हैं तब एक चोटा सा काम कीजिए आप किसी भी सोंबार को कर सकते हैं अगर आप सावन के महने में करेंगे तो किसी भी दिन ये प्रियोग कर लीजिए बहुत सिंपल है करेंगे क्या एक बिल पत्र ले ले एक बिल पत्र याद रखिए बिल पत्र में तीन पत्त और दोनों तरफ दो बाकी के नीचे के साइड दो पत्तियां है उसमें लाल चंदल लगा लिजे लाल जिसके भी लगा सकते मार्केट में मिलता है अब इसको लेकर किसी भी पास के सिपजी के मंदर में चले जाए और शिपजी के मंदरी में जाकर सिबलिंग में बिल्कुल कर्जों से मुक्ति के लिए धन प्राप्ति के लिए सत्रु बाधा रोग अगर कोई परेसानी दे रहा है अपना मकान नहीं है कैसी भी समस्या हो बच्चों का बिबान ही हो रहा है तब एक छोटा सा प्रियोग आप स्रावन के महने में किसी भी दिन कर सकते हैं या पिर पूरे साल किसी भी सोंबार के दिन आप कर सकते हैं ये प्रियोग करना क्या है अगर घर में आपके सिवलिंग है तो आप ये प्रियोग हला के घर में भी कर सकते हैं लेकिन बहतर होगा मंदर जाकर ये कर लीजेगा क्या करेंगे आप पास मर लेके जाएए एक लोटा जल सहद और एक बिलुपत्र सबसे पहले तो बिलुपत्र पर जो बीच वाला पत्ता है उस पर सहद से अपनी अना मिका उंगली को सहद में डुबोईए और उस सहद से सबसे बीच वाला बड़ा पत्ता के उपर लिखे ओम और दो जो पत्ती नीचे की ओहरे बिलुपत्र में तिन पत्तिया होती है उस पर गोल बिंदी लगा दे सिविलिंग पर उल्टा और पित कर दे और इस चिपकाना है आपको सिविलिंग पर और उसके बाद आप एक और काम करें चिपकाने के बाद इस बिल पत्र को आपने चिपका दिया अब सहत से साथ बिंदी लगानी है जहां पर असोख सुन्द्री वाला स्थान है सिवलिंग से जैसे बाहर की हो रहा है वैसे बिंदी का करम रखेगा उसके बाद एक लोटा में जल लेके गया है थूरा सा जल और पित कर दें और अपने सिवजी से जो आपकी मनो कामना है समस्याय कहें कुछ दिनों में ही सावन बीतने से पहले या सोंबार क्यों कि क्या है तो अगला सोंबार आने के पहले ही कामना पूर्ण होती हुए आपको दिखने लगेगी कई बार जीवन जीने की चाह खत्म हो जाती है और जब सत्रू अपने हो तो परेसानी और बढ़ जाती है जीवन में हर कदम पर जब कोई जाल बिचाने लगे तब घुट- जीना पड़ता है आखिर इन तमाम परेसानियों का कोई तो हल होगा या यूही पूरी जिन्दगी निकल जाएगी ऐसे ही गुट-गुट कर बहुत सारे सवालात आपके मन में होंगे बहुत सारे हमारी माताओं बेहनें के बहुत सारे सवालात आते हैं क्या करें जब अपन के कहते हैं कि बहुत सारी तकलीफें हैं जिन्दगी में क्या करें आज हम आपको कुछ ऐसे उपाई बताएंगे जो आप करें तो 100% रिजल्ट देंगे हाथ हो हाथ क्योंकि यह खुद अपने आप में सिद्ध उपाई है और इससे बड़ा भ्यानक उपाई कोई भी नहीं ह है अगर हम इस तंत्रविद्या की माने तो हलांकि यह तांत्रिक उपाई है लेकिन जो तिसी उपाई भी है इसमें कहीं कोई मंत्र जपने की आवसकता नहीं है लेकिन आपको आपकी परिसानियों से बाहर निकाल देगा आपके बहुत सारे मारमिक सवालात हमें आहद करते हैं तो चलिए आज हम आपको आपके तकलीफों से बाहर आने के लिए एक विसेज उपाई बताएंगे जो उपाई अगर आप कर लेते हैं तो यकीन मानिए फिर कोई दूसरा उपाई करने की आपको आवसकता ही नहीं होता है अगर आपको भोछबत्र मिल जाय वैसे पूजा समकरी के दुकान में मिल जाता है अगर मिल जाय तो अच्छी बात है उसे कागज ले लें सफेद कागज मतलब ruling वाला नहीं यानि जिसमें मैत भनाते बिल्कूल प्लेन होता है कागज वह कागज लीजिए अब इस इसको आप क्या करेंगे आपको कागज लेने के बाद अस्ट गंध यह भी आपको मार्केट में मिल जाएगा अस्ट गंध को अनार की कलम से हलांकि अनार का कलम आपको जल्दी नहीं मिलेगा तब ऐसे में आप इसके लिए चांदी की कोई आप काठी का प्रयोक कर सकत ने चांदी की कोई भी चीज का देसन अग funds नहीं दले कर पत्तर को पत्त में लगा हूता है उसी बंफंत से लिखिएगा अस्ट गंध का आपको मार्केट में बहाते हैं अब इसको आप बेलपत्र के डंठल से, अगर आपके पास जो है, उसी से करें, क्योंकि आपकी सुवीदा सवरो पड़ी है, दिल से कीज़ें, क्योंकि दिल से की गई कोई भी उपाय, कोई भी मंत्र जल्दी फल देता है, तो आपको भोज पत्र लेना है अस्टगंद लेना है और अगर अनार की कलम मिल जाए तो अच्छी बात नहीं तो बेल Under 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 timeline अब इस पर आपको अपने सत्रू का नाम लिखना है किससे लिखेंगे बेल पत्र को डंठल को पहले तो अस्टगंद थोरा सा किसी कटोरी में निकाल ले उसको गंगा जल या प्लेन वाटर पानी जो भी आपके पास है उससे गीला करके गाढ़ा सा गोल बनाईए अब बेल पत्र को उसमें डुबाईए और इस अस्टगंद में करके आप जो भोष पत्र लिये हैं या आपके पास जो सादा कागज है उस पर जितने भी आपके शके बर पत्नियों से बनती भी नहीं है उतल कर सकते हैं सााथ ससूर से कई कई बार करू भी जलते हैं । कई बार सबसाद करें का बijnाफिस में बहुत सारी शटाप ही जलते देмотри देखना नहीं चाहते लगेगा वार कि जन्म का दुस्मनी निकाल हैं था आप के अंदर काम करने वाले लोग भी आपसे दुस्बनी करते हैं आप ब्यापारी हैं आपके जिश्टाप हैं वही आपके मन मुताबिक नहीं है बहुत सारी टेंसन है जीवन में इन तमाम परेसानियों से बाहर निकलने के लिए ही आज हमने यह उपाय के सामने रखा है और एक खुरी लेंगे आपना यकीन वान वानिए ना तो आपकी साभी ना ही प्तियों को पतियां सताएगी ना पत्रीों को सब्सक्राइब नहीं टॉर्चर करेंगे बहुत सारी हमारी महिला हैं यह ऐसा कहती है क्या करें बहुत कस्ठ है सवराल में घुट-घुट कर जी रहे हैं अब नहीं जीना होगा जितने भी लोग आपको लगता है आपको नहीं पसंद करते यह जो सहद है ना उन रिस्तों में मिठास घोलेगा उनके बुद्धी को मती पर एक मिठास का घोल लेबल लगा देगा वो चाहकर भी आपको टॉर्चर नहीं करेंगे और बेबज़ा आपके खिलाब सट्यंतर भी नहीं बनाएंगे धीरे धीरे सब कुछ आपके हक में आ जाएगा तो चलिए सुरुआत करते हैं आप हर कोई क तकलिफे àp किसी के लिए भी कर सकते हैं उन पर नहीं होगा पोजेटिव यह होगा कि उनके बुद्धी बदल जाएंगी वह आपके सामने influencers यह आपके बातों को अच्छे से समझेंगे आपसे प्रेम भाव उनका बढ़ेगा या आपके खिलाब सडियन्त तो कम से कम नहीं लगाएं करेंगे फिर आगे बढ़कर तो आपने साधा कागज लिया है या फिर भोज पत्र लिया है अभी तक आप समझ चुके होंगे हम आपसे क्या कहना चाहते ह हमने भी बहुत बीस्तार से इस वीडियो को बनाया है प्लीज जरूर उपाय करें अब आपको भोज पत्र पर इस अस्टगंध की स्याही में डुबो कर आपके पास जो भी है अनार का कलम या फिर बेल पत्र का डंठल उससे अपने सभी सत्रूं का नाम लिख दें जितने भ बच्चे का भी लिख सकते हैं हानी नहीं होगा यकिन मानिये लिखने के बाद इसको मोरे अच्छे से मोर के छोटा से टुकड़ा बना ले छोटा टुकड़ा नहीं फाड़ना नहीं है उसको मोर ले अच्छे से फोल्ड कर ले अब एक सहत की सीसी भी आपको रखना याद र करते हैं इसको मुराव को जैसे सहत के अंदर पढ़ा है अच्छे से धकल लगा है अपने घर में कहीं वी कोने में इसको छिपा कर रग दे आप चाहें तो मिट्टी में कहीं ऐसे जगह दबा दे जहां इसको लोग हटाएं ही नहीं वो पढ़ा रहे जन्म जन्मानतर तक यकीन मानिए सत्रु सत्रुता भूल जाएगा और आपके खिलाब सड्ययंत्र नहीं करेगा आपके बारे में बुरा नहीं सोचेगा और अगर उसने कभी कभी गलती की है तो उसको रिलाइस भी होगा और निवाद